सो वालकम बैक गाइस कैसे हो आप सब बहुत अच्छा लग रहा है आप सब को फिर से एक वीडियो शायर करते हुए जैसे कि मैंने बोला था कि यार गॉलिम इवेंट आई है सो गोई ब्यूंट मैं खतम हो गई है अभी खतम हुई है और अपने देख था कलुम एर 141 एक्स वी था आज मेरा 142 ऑगाया जो 44 54 54 54 54 मुझे एक से मिला है और 90 जैम्स मिले और मैंने कल बोला था कि आपके लिए वार के लिए एक बड़िया सा वीडियो से खरूंगा तो आर स्वर की सिचिएशन देख लिए आप तहले 71 और 69 उनके यूज अफ अटेक पहुच ज्याद है लेकिन हमारे देखें अन्ली 36 में 71 तो मैंने बोला था कि मिला पर अटेक मारूंगा तो मिला के बेज मैंने पहला देखा था कैसा था तो इस एंटी हो एन एंटी लावा लून तो आइठींक यह बेज पर माइनर काम कर सकता है तो पहले मैंने पर से सिचिकरेंज लेकिन आराम से बाहर आशागे हो तो मैंने बैसिक लिए प्लाइन में साथ होगे गया हूँ और 13 आर्चर्ष अनर्ट में आल माइनर्स तो चार इंट पाल वन रेजर रेज इस डूप्स में आर्मी में किन्ग क्विन होना बहुत जरूरी है क्योंकि अगर सिसी नहीं माना तो आपका अटक फेल है तो पहले तो मैंने होग से सीच को भाहर निकल दिया है सीचि में ड्रैगन बेबी ड्रैगन और आर्चर्ष इटीन यार्चा और देख सकते हैं आपने कि कैसे होग अपना काम कर दिया है एक डिफेंस तोड़ दिया है और दूसरे डिफेंस किते हैं लाइफ थोड़ी कम कर दिया उसके बाद मैंने आफ्टर की रेंच मैंने एजूम कर ली थी कि कितनी थी तो यहां तक आस सकती थी तो यहां पर मैंने पॉजन डाग दी जिससे बेबी ड्रेकन और आर्चर और ड्रेकन की स्पीड कम हो जाए और आगे मिनियन कर दो के बाद मैंने पीछे आर्चर क्विन रख दिया इधर से मैंने किंग रखा है थोड़ा बेज क्लियर करने के लिए और टाइम ज्यादा अब को हील और रेज कब यूज करनी है इस डाइगि रपके को रेज और रेज यूसरे नहीं करने अपको पहले इस मतल़ प्लियाओ रहत है वहाब्स करनी यह सब्छाना में लेक्श का करीट और श्टार्टिंग यिलस पर योज कहे, ताकि वो हिलस्प थे मायनर को हिल कर्जाए बेहार दो पार्ट में दिएट ऊचिक थे साथ कि respeil तो में इसलें को ग्रिक थे एका एक स आई यूरी लाए रहा तो सो क्वीन थोड़ा बेज यहां से क्लियर करे थी किंग मर चुका था और देखो अब देख सकते है कि बीच से मैंने रेट्स यूसकी ताकिंग एर डिफेंस इंफरनो टावर एंड एक्स बोस क्लियर हो जाए और अर अल्सों हीडन टेसला सो जैसा ही मैंने रेट्स पर लखी उसके बाद मैंने हील्स पर रख दी क्योंकि हील को करना बहुत जरूए है और एक एक्स्राइक थी जो मैंने एक्सबो के पास जरूए जो दो पार में डिस्ट्रॉइड आइमिन डिवाइड हुए थे अगर आपकी स्पैल गलत वे में जहा ही है तो आपका अटेक फेल हो जाएगा सो अब देख सकते है बड़िया तरीक है से मायनने अपना काम कर गया है विक्विन की अबलीटी बाग ही है यहां से थोड़ी मैंने आर्चा स्प्राइड कर दी थी पीच्छा से थाकि बिल्द हरा क्लियर हो जाए सो इस टाइम भूम त्री स्टार और साटन अग्रेक मेरा यार दो स्टार आ गया तो ट्वैंटी परसेंट के लिए मैं रह गया क्योंकि वो बेस बहुत हाड था किसी सबने ट्राइक के लेकिन किसी तो हो नहीं रहा था सब एक स्टार यहां यहां सब्सक्राइब शुर्व में रहे थाया है तो मैंने यहां से पहले होक स्टार्ट किया है क्लैंट की देख ली और वाखिय है तो इसको आपके डिस्ट्रॉइ करना है तो जैसे मैंने बेस किया था हम मैं यहां से कि Corner करने के बादू। मैं आड़ए और त्वीले मैं रखूँंगा यहां का मैने देखा कि यहंडती हो चुका है रख i maths क्रिका अधिकेश्वानी हमानी के डाछ ब्लाच कने लिए यहां उसको भी आदर क्या कर दिया ताकि बेबी और ड्रेकन की स्प्रेड कर दिया है जिससे क्वीन को डेमेज ना हो सके बहलून तो यह अपर यहां पर मेरा थाइम थोड़ा ज्यादा ना जाए इसलिए मैंने एक या फिट दो माइने इक माइन स्प्रेड कर चुक एक माइन कर दिया कर दिया यहां पर यहां सब्कें माइनर श्प्रेड कर दिया था जो आपिंड आइक की मैंने चुलो कर दीया मााईंड व्लोय और यहां पर मैंने कि फिल दौ पारट में डाल दिया एक यहां पर और यहां पर कै अब अब आर्ये फिर ट्पल्लकिए अपना काम करने की जु आ यह थोड़े माइनर्स एक राइट साथ चले जाते हैं जिससे यह बेस रिट करना मुझे बहुत हाड पड़ जाता है तो मैंने तुरहन थी एक प्लान बना देया कि यहाँ पर मुझे हील स्पेल यूज करनी है क्योंकि I तो अगर सारे यहां चले जाती तो यह बेस आराम से में ट्रीयर पर कर देदा बट इस अ हाट लग रहस्ट आर्श फो डिस आर्ट आर्श वर्ट इस जब इस भी आख रिए लाइप विज श्काल्र यह थोड़ा एक स्टार के लिया रहे रहा याँ सब्सक्राइब को